हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर kanhaiya, बीकानेर राजस्थान से। दोस्तों, बहुत सारे लोगों के साथ में ये शिकायत रहती है कि सर हमारा जो दिमाग है वो छोटी-छोटी बातों को पकड़ लेता है। मतलब कोई भी छोटी सी बात होती है जो दूसरे लोगों के लिए बहुत आसान सी बात है, लेकिन हमारा दिमाग उस बात को पकड़ लेता है, हम इस चीज से मुक्त नहीं हो पाते। तो दोस्तों, इस प्रकार की प्रॉब्लम से हम कैसे बाहर निकलें, इसके ऊपर पूरा का पूरा साइंटिफिक सेशन मैं आप लोगों को समर्पित कर रहा हूं। बहुत अच्छे से समझिएगा, बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करिएगा। दोस्तों, हमारा दिमाग जो छोटी-छोटी बातों को पकड़ता है, बेसिकली ये छोटी-छोटी बातें तो हमेशा ही होनी है, ऐसा तो कोई टाइम नहीं रहेगा, ऐसा कोई इवेंट नहीं होगा जब इस तरह की बातें नहीं होगी, बातें तो हमेशा होनी है। तो क्या किया जाए दोस्तों, हमारे अंदर जो इन बातों को पकड़ने वाली जो मैकेनिज्म है, जब तक वो मैकेनिज्म हमारे अंदर पड़ा रहेगा तब तक हमारा जो दिमाग है इन छोटी-छोटी बातों को पकड़ता रहेगा। अच्छा, हमारे अंदर इन बातों को पकड़ने वाली मैकेनिज्म कौन सी है दोस्तों? वो है हमारे कोर बिलीफ। कोर बिलीफ कह सकते हो, या फिर हमारे जो कोर पैटर्न्स है, जो न्यूरल पैटर्न्स है, वो हमारे अंदर अगर पड़े रहेंगे तो हमारा जो दिमाग है वो छोटी-छोटी बातों को क्या करता रहेगा, पकड़ता रहेगा। अच्छा, किस तरह की जो कोर बिलीफ्स हमारी, जैसे मान लीजिए कि मेरा कोर बिलीफ बना हुआ है कि मुझे कुछ होगा, अब मुझे कुछ होगा, ये मेरा एक कोर बिलीफ बना हुआ है, मैंने मान रखा है अंदर से कि यार कुछ ना कुछ तो गड़बड़ होगा। अब ये जो कुछ होगा तो अब इससे प्रॉब्लम क्या क्रिएट होगा कि जैसे मान लीजिए कि मेरे आसपास किसी की डेथ हुई, अब ये डेथ जो है वो सब लोगों के लिए एक सामान्य सी बात है, जितने भी लोग हैं उन सब लोग इस डेथ की न्यूज को सुनते हैं, लेकिन सब लोग इस तरह से panic नहीं होते जिस तरह से मैं panic होता हूं। सब लोगों के दिमाग में ये बात उस तरह से नहीं रुकती जिस तरह से मेरे दिमाग में रुकती है। अच्छा, मेरे दिमाग में किस तरह से रुकती है? अच्छा, डेथ, यार मेरी तो डेथ नहीं हो जाएगी, या मेरे घर वालों को कुछ तो नहीं हो जाएगा। क्यों? क्योंकि मेरे भीतर से मैंने मान रखा है। हमारे अंदर ये जो नेगेटिव पैटर्न्स बने हुए हैं, इन पैटर्न्स के कारण हमने अपने भीतर मान रखा है कि भाई अपने साथ में तो कुछ ना कुछ गड़बड़ होगा। तो बाहर कोई सा भी इवेंट होता है, जैसे मान लीजिए किसी की डेथ हुआ तो मुझे लगेगा कि मेरी डेथ तो नहीं हो जाएगी, किसी को हार्ट अटैक आया, अरे यार मुझे भी हार्ट अटैक आएगा। मान लीजिए कि मैं दौड़ रहा हूं और दौड़ते दौड़ते मुझे सीने में भारीपन लगा, अरे बाप रे अपने को तो हार्ट अटैक आएगा। अच्छा, ये हार्ट अटैक वाला थॉट ही क्यों आया? क्यों? क्योंकि हमारा कोर बिलीफ क्या बना हुआ है, हार्ट अटैक का बना हुआ है। कोर बिलीफ क्या बना हुआ है कि कुछ हो जाने का बना हुआ है, कि कुछ ना कुछ तो अपने साथ में दिक्कत होगा ही होगा। अच्छा, मान लीजिए कि मैंने कोर बिलीफ में मेरा यह बना हुआ है कि मैं अच्छा नहीं दिखता, ये मेरा कोर बिलीफ बना हुआ है। अब ये कोर बिलीफ बना हुआ है तो मैं अगर कहीं पर भी घूमने जा रहा हूं, कहीं पर भी किसी भी पार्टी के अंदर जा रहा हूं, तो वहां पर लोग आपस में बातें कर रहे हैं और उन बातों के अंदर अगर कोई मुझे हंसता हुआ दिख जाता है और उसकी आंखें मुझसे मिल गई, हंसता हुआ दिखना और उसकी आंखों का मुझसे मिलना, तो अब वो जो हंसता हुआ अब मेरे दिमाग में आएगा, अच्छा यार मैं अच्छा नहीं दिखता, ये हंस रहा है, ये मेरे ऊपर हंस रहा है। अब ये दिमाग से मेरी बात नहीं निकलेगी कि यार वो हंस क्यों रहा था, वो मेरे ऊपर ही हंस रहा था। अच्छा, ये उसका जो हंसना है वो सब लोगों के लिए नॉर्मल है, वो उस पूरी पार्टी के लिए हंस रहा है, वो वहां पर जितने भी लोग हैं उन सब के लिए उसकी हंसी मुक्त है। लेकिन हमारे ही दिमाग में कहानी क्यों अटकी, बाकी लोगों के दिमाग में तो कहानी नहीं अटकी। क्यों? क्योंकि हमारा कोर बिलीफ बना हुआ है कि नहीं यार अपन अच्छे नहीं दिखते, या फिर जो लोग हैं वो मेरे बारे में सही नहीं सोचते। अच्छा, मेरा कोर बिलीफ बना हुआ है कि लोग मेरे बारे में अच्छा नहीं सोचते, सही नहीं सोचते। तो अब यहां से क्या होगा कि अगर मैं मान लीजिए कि कहीं पर भी मेरे घर में या मेरे ऑफिस में दो लोगों को मेरे सामने बातें करता हुआ देखूंगा, तो मेरे दिमाग में ऑटोमेटिकली ये जो इवेंट है ये स्टक हो जाएगा, रुक जाएगा। मेरा दिमाग इस बात को पकड़ लेगा, अच्छा ये दोनों बातें कर रहे हैं, अच्छा ये बातें शायद मेरी कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि मेरे बारे में ही नेगेटिविटी फैला रहे हैं, तो ये मेरी बात कर रहे हैं, ये क्यों कर रहे हैं मेरी बात। और उनको देख के फिर अपने को क्या आएगा, वहां पर गुस्सा आएगा, चिड़चिड़ापन आएगा। तो यहां पर हमने क्या कर रखा है, मान रखा है, हमारा कोर बिलीफ बन चुका है। अब जैसा हमारे भीतर कोर बिलीफ होगा ना, यही वजह है कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर बात तो बहुत छोटी थी, इवेंट तो बहुत छोटा था, लेकिन मुझे बहुत ज्यादा बुरा लग गया, मुझे वो चीज बहुत ज्यादा इमोशनली अफेक्ट कर गई। अच्छा, वो इमोशनली अफेक्ट क्यों कर गई? क्योंकि मैं अपने भीतर से पहले से बहुत ज्यादा बुरा मान के बैठा हूं। मेरे भीतर पहले से बुरे मानने के जो पैटर्न्स है वो बहुत स्ट्रांग बने हुए हैं, बस थोड़ा सा धक्के की ही जरूरत थी। जैसे मान लीजिए कि एक गाड़ी है, वो पूरी तरह से स्टार्ट खड़ी है, उसके चक्के चल रहे हैं, लेकिन बस उसको बांध के हमने पकड़ के रोक रखा है। हम जैसे उसको छोड़ेंगे गाड़ी भाग जाएगी। क्यों भागेगी? क्यों? क्योंकि गाड़ी ऑलरेडी किस फॉर्म में थी, चलने के फॉर्म में थी। उसी तरह से हमारा जो दिमाग है वो पहले से ही उन नेगेटिव पैटर्न्स के फॉर्म में पड़ा था और बस बाहर से तो सिर्फ एक स्टिमुलेशन मिला, एक एक्टिवेटिंग इवेंट मिला, और वो एक्टिवेटिंग इवेंट जैसे ही मिला बस फट पड़े हम, तो हमारे पैटर्न स्टिमुलेट हुए और हमारे दिमाग के अंदर नेगेटिव थॉट्स का एक चेन स्टार्ट हो जाता है। और उसी नेगेटिव थॉट्स के चेन की वजह से फिर बहुत ज्यादा घबराहट होती है, बहुत ज्यादा बेचैनी होती है, अलग-अलग प्रकार के सिम्टम्स आते हैं। और इन सिम्टम्स को फिर हमारा माइंड और अलग तरीके से एक्सप्लेन करता है, क्योंकि परसेप्शन क्या बना हुआ है, नेगेटिव बना हुआ है, तो उसमें भी हमारा दिमाग फिर और खराब से खराब जो कंक्लूजन्स है, गलत से गलत कंक्लूजन्स है, वो हमारा दिमाग क्या करता है, क्रिएट करता है, जिससे हम panic हो जाते हैं। तो यहां पर जो समस्या की जो जड़ है कि अगर हम ये चाहते हैं कि हमारे दिमाग जो है, हमारा जो दिमाग है वो छोटी-छोटी चीजों के अंदर अटके नहीं, जैसे दूसरे लोग बहुत आसानी से हर बात को आया गया कर देते हैं, तो हम भी उस बात को आया गया कर दें, उसके लिए हमें हमारा जो ये कोर बिलीफ वाला कॉन्सेप्ट है इसको सही करना पड़ेगा। जो हमारे कोर न्यूरल पैटर्न्स बने हुए हैं, इन न्यूरल पैटर्न्स को भी हमें क्या करना पड़ेगा, सही करना पड़ेगा। अच्छा, ये न्यूरल पैटर्न्स कैसे सही होंगे, तो हमें थोड़ा ये समझना पड़ेगा कि ये न्यूरल पैटर्न्स बनते कैसे हैं। दोस्तों, हमारे दिमाग में जितनी भी इंफॉर्मेशन जाती है, जो भी इंफॉर्मेशन जाती है सराउंडिंग से, बचपन से अब तक हमने जो कुछ भी सीखा, जो कुछ भी लर्न किया, ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो है वो हमारे फाइव सेंसरी जो ऑर्गन्स है, आंख है, नाक है, कान है, हमारी चमड़ी है, इसके थ्रू कहाँ जाती है, हमारे दिमाग में जाती है। और दिमाग के अंदर दोस्तों न्यूरॉन्स होते हैं, ऐसे ही पड़े रहते हैं न्यूरॉन्स। और जैसे ये इंफॉर्मेशन इन न्यूरॉन्स में ट्रेवल करती है तो ये न्यूरॉन्स आपस में कनेक्ट होकर क्या बना देते हैं, पैटर्न्स बना देते हैं। और इन्हीं पैटर्न्स के अंदर क्या रहती है, इंफॉर्मेशन स्टोर्ड रहती है। जैसे मान लीजिए कि मैंने negative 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 negative, हर चीज को मैंने नेगेटिव वे में क्या किया, कंक्लूड किया, एनालाइज किया, कंक्लूड किया, एनालाइज किया, तो मेरे अंदर क्या बन जाएगा, नेगेटिव पैटर्न बन जाएगा। अब नेगेटिव पैटर्न बन गया तो कोई भी सराउंडिंग में कुछ भी होगा ना जो इस पैटर्न को स्टिमुलेट करता है, तो ये पैटर्न स्टिमुलेट होगा और फिर मेरे दिमाग में क्या आएगा, ऑटोमेटिक नेगेटिव थॉट आएगा। तो अब वो जो ऑटोमेटिक नेगेटिव थॉट आएगा तो मेरा दिमाग है वो उस इवेंट में क्या हो जाएगा, स्टक हो जाएगा। फिर क्या प्रॉब्लम क्रिएट होगा, प्रॉब्लम ही क्रिएट होगा कि दिमाग जो है वो हर छोटी छोटी बात को पकड़ लेगा। किसी का हंसना उसको पकड़ लेगा, किसी का तेज बोलना उसको पकड़ लेगा, किसी का चिल्लाना उसको पकड़ लेगा, किसी का आपसे बात ना करना उसको पकड़ लेगा, कोई भी फिजिकल सिम्टम हो रहे हैं उसको पकड़ लेगा। क्यों? क्योंकि पकड़ने वाली जो मैकेनिज्म है ना वो हमारे अंदर मौजूद है। तो हमें अपने इस पकड़ने वाली मैकेनिज्म, इन पैटर्न्स को क्या करना पड़ेगा, खत्म करना पड़ेगा, हटाना पड़ेगा। और इन पैटर्न्स को खत्म करने के लिए, हटाने के लिए एक थेरेपी की जरूरत पड़ती है जिसको अपन CBT बोलते हैं, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी। उसका हमें क्या करना पड़ता है, रेगुलर प्रैक्टिस करना पड़ता है। अब किस तरह से इसका रेगुलर प्रैक्टिस करेंगे दोस्तों, जो भी एक्टिवेटिंग इवेंट है उस एक्टिवेटिंग इवेंट से जो भी थॉट हमारे दिमाग के अंदर स्टिमुलेट होता है, जिस भी प्रकार का थॉट हमारे दिमाग में आता है, हमारे पास में उस थॉट से रिलेटेड क्या एविडेंस है, मेरे पास में उस थॉट से रिलेटेड क्या प्रूफ है, उस प्रूफ को मुझे क्या करना पड़ेगा, अपने आप को बताना पड़ेगा, उसको लिखकर प्रैक्टिस करना पड़ेगा, उस थॉट को चैलेंज करना पड़ेगा। जब मैं उस थॉट को कंटिन्यूअसली चैलेंज करता हूं तो मेरे दिमाग में राइट इंफॉर्मेशन जाती है। मेरे दिमाग में क्या जाती है, राइट इंफॉर्मेशन जाती है। तो राइट इंफॉर्मेशन जाएगी तो दिमाग के अंदर राइट न्यूरल पैटर्न्स बनेंगे, राइट न्यूरल पैटर्न्स बनेंगे तो मेरा जो दिमाग है, जैसे कोई भी सराउंडिंग में इवेंट होगा तो उसके अंदर एक्चुअल रियलिटी क्या है, उस रियलिटी के अकॉर्डिंग मेरा दिमाग क्या करेगा, काम करेगा। मेरा दिमाग एक्चुअल रियलिटी के अकॉर्डिंग काम करेगा तो मैं क्या करूंगा, इजी फील करूंगा। भाई किसी की डेथ हुई तो ठीक है, उसकी डेथ हुई, मेरी क्यों हो जाएगी, मेरे तो सारे कुछ टेस्ट नॉर्मल है, फिजिकली मेरा जो सिस्टम है वो एकदम बढ़िया है, किसी का हार्ट अटैक से डेथ हुआ, मेरा तो एकदम बढ़िया है, तो मेरा क्यों हो जाएगा। तो ये जो रियलिटी वाला पार्ट है, जब ये हमारे अंदर आता है तो फिर हम उस इवेंट से क्या हो जाते हैं, मुक्त हो जाता है। अच्छा, कोई हंस रहा था, वो हंस रहा था, वो अपनी ही बात को लेके हंस रहा था, मुझे लेके थोड़ी हंस रहा था। भाई मुझे लेके क्यों हंसेगा, उसने आके मुझे बताया तो नहीं, किसी दूसरे ने आके मुझे बताया नहीं।
वो अपनी ही किसी मुद्दे को लेके हंस रहा होगा, मुझे लेके क्यों हंस रहा होगा, ऐसी तो कोई वजह थी नहीं। तो जब हम उसको डिस्प्यूट करने लगते हैं ना, तो रियलिस्टिक इंफॉर्मेशन दिमाग में जाती है, रियलिस्टिक न्यूरल पैटर्न्स बनते हैं, और यही रियलिस्टिक न्यूरल पैटर्न्स फ्यूचर में क्या क्रिएट करते हैं, रेफरेंस क्रिएट करते हैं बाहर के इवेंट्स के लिए। अगर इन पैटर्न्स को बाहर के जो इवेंट है वो स्टिमुलेट नहीं कर पाते तो फिर हम उनसे क्या रहते हैं, डिस्कनेक्टेड रहते हैं। एक positive, more realistic, more adaptive thought ही हमारे दिमाग में क्रिएट होता है और हम अपने आसपास के इवेंट से क्या रहते हैं, मुक्त रहते हैं, मजे में रहते हैं, फ्री रहते हैं। और जब आप मुक्त रहोगे, फ्री रहोगे, तभी तो आप दूसरे काम में क्या कर पाओगे, आगे बढ़ पाओगे, मजे के साथ में आगे की यात्रा कर पाओगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। दोस्तों हम लोगों ने CBT के ऊपर एक स्टेप बाय स्टेप लर्निंग का एक पूरा वर्कशॉप लॉन्च किया हुआ है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जिसको आप अपने भीतर इंस्टॉल करके अपने नेगेटिव पैटर्न्स को पूरी तरह से खत्म कर सकते हो, उस मैकेनिज्म को, उन core negative patterns, core beliefs को पूरी तरह से खत्म कर सकते हो, जिसके कारण आपका जो मन है वो छोटे-छोटी बातों के अंदर अटक जाता है। एंजाइटी को हम खत्म कर सकते हैं, panic को खत्म कर सकते हैं, ओसीडी को, overthinking को, नेगेटिव थिंकिंग को, इनको पूरी तरह से खत्म करने में हम बहुत अच्छे से इसकी मदद ले सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।